आपके साथ मैं हूँ अंजिना ओम कश्यप आज शुरुवात करेंगे उन 12 दिनों की तस्वीरों के साथ जो किसान आंदोलन के तौरान पिछले 12 दिन से देखे जा रहे हैं जिया आज किसान आंदोलन का 12 दिन था 7 दिसंबर से लेकर आप 26 नवंबर तक की तस्वीरे देख रहे हैं 26 को ही किसानों ने इसकी शुरुवात की थी 26 नवंबर के साथ वो धरने पर बैट गए थे और 26 नवंबर से बढ़ता हुआ उनका ये आंदोलन आज 12 दिन भी उसी तरीके से दिल्ली के बॉर्डर पर उन तमाम जगों पर किसान अड़े हुए हैं बॉर्डर पर खड़े हैं वो अपनी मांगों को लेकर MSP से लेकर हर मुद्दे पर उनकी अपनी मांगे हैं और वो चाहते हैं तीनों खृषी बिल रद्ध हो तो यह आपने 12 दिनों की तस्वीरे देख लिए अब आपको बता दे एक तरफ तमाम में पक्षी पाटियां आपके सानों के साथ लामबंद हो रही हैं कल के भारत बंद में समर्थन की बात कर रही हैं और सरकार दूसी तरफ से उन पर प्रहार कर रही है आज शुरुआत चोहन भी बीजेपी की तरह से मैदान में सामने आए हैं और विपक्ष पर प्रहार ये कह कर कर रहे हैं कि किसानों को ब्रमित किया जा रहा है योगी आदेतनात ने कहा था कि किसानों के कंधे पर बंदूक रखकर गोली चलाने की फिराक में है विपक्ष इधर सुनिये क्या के पाखंड को फुजागर करना चाहता नंके बल कौंगरेस वाधर कौंगरेस के साथ रस्तपादी कौंगरेस प्रमित के आमाद्मी पार्टी फराज़ पार्टी एकाली दल भी हमाजबादी पार्टी पीएमसी लेफ्ट पार्टी A.P.M.C. Model X के बारे में क्या कहती रही है इसका खुलासा करना चाहता हूं कांग ने इसका जहाई टू बिराए और इसलिए किसानों को खिर्मिद करके अपनी राज़ी की चमकाने का घ्रिटिस प्यास कर दें मैं एक पत्र आपके सामने रख रहा हूं यह पत्रे स्रीमान सरत पभार जी का जो मुझे लिखा गया था और यह 2011 में लिखा गया था 2011 मैं तब भी की फिनिस्टर था मधिपदेश का कि सरत पभार जी क्रिशी मंत्री थे श्रीमान मन मोहन सिंग्जी भारत के प्रधान मंत्री थे और मैडम स्वानिया गांदी जी यूपे की चेयर पर संथी तो कॉंग्रेस और कॉंग्रेस ने क्या पहले अपना स्टैंड रखा था इन ही क्रिशी खानूनों पर इसी APMC Act पर इन सब का जिकर आप सुन रहे तमाम नेता हूँ और इस वक्त तमारे साथ सीधा रविशंकर प्रसाद जी केंद्रिय मंत्री लाइफ जुड़ रहे हैं नौन बीजेपी पार्टी यानि विपक्षी दल जो राजनीती कर रहे हैं इस ती आपने आज प्रेस कॉंफरेंस किया देश सोच रहतासर कानून मंत्री सामने आएंगे तीनों बिल मेरे हाथ में है कुछ आप समझाएंगे किसानों को ताकि जो आप लोगों का कहना है कि विपक्ष ब्रह्म पैदा कर रहा है वो ब्रह्म दूर होगा रविशंकर जी देखिए अंजना जी जहां तक किसानों से चर्चा का सवाल है हमारी सरकार बिल्कुल इंस्टूश्टराई रूप से उनसे बात कर रही है तोमर जी बात कर रहे हैं पियोश गोल जी बात कर रहे हैं पतादिकारी बात कर रहे हैं तो उस पर मैंने कोई टिपरी नहीं की लेकिन ये जो हमारे सारे भी पक्षिदल कूद गए मैदान में फिर भी हमने आज दो तीन चीज़ बताई ना कि किसानों की जमीन ना बेची जाएगी ना लीज होगी ना बंधक होगी ना इदर सेल नौर मॉर्गेज्ट नौर कहते हैं आपके बंधनकारी शर्टे नहीं होगी जो फसल होगी जो कंपनी कॉंट्रैक्ट फार्मी में आई हैं वो करेगी एक बात दूसरी बात हमने क्या कहा कि इस साल 28-30 नवंबर तक 60,000 करोड की धान की फसल खरी दी गई है सारका के दोरा MSP के अंतरगत और इसमें लग तो मतलब MSP में खरीदारी भी हो रही है हमने उसको भी इंक्रीज किया तो ये दो बाते हमने आज देश को बताई और तीसरी मुझे बताना जरूरी है जो मैंने देश के IT मंत्री गरूब में बताया था और मैं चाहता हूँ आपके चनल के मादम से देश के सामने जाना चाह 68 लाग किसान रिजिस्टर हुए हैं और लगभग डेल लाग व्यापाई रिजिस्टर हुए हैं और अब तक 1,15,000 करोड का उस पर व्यापार हुआ है फसलों को बेचने का तो अवसर देते हैं तो किसान कैसे उसका उपयोग करता है ये तीन बाते मैंने बताई वहां पर ज आपका कोई वजूद नहीं बचा है आपका कोई असित्व नहीं बचा है लोग स्वा में हारते हैं विदान स्वा में हारते हैं बिहार में हारते हैं आप हैदराबाद में भी हार जाते हैं आप नगर निकर बचुनाव में उसके बाद कहीं भी विरोध करना हो चाहे वो शा जब Congress कहती है कि हम मंडी कानून को समाप करेंगे अपने manifesto में, Congress कहती है किसानों को हम नियंतरन और जक्रन से मुक्त करेंगे, स्टिमान सरद पवार, पत लिख रहे हैं, उपिय सरकार में साखे लोग को कि अगर आप मंडी कानून को नहीं बदलोगे, तो आपको हम केंदर से पैसा दे भेजना बंद कर देंगे उस समय तो सब लोग खामोश रहते हैं तो यह बादे देश के सामने क्यों नहीं आनी चाहिए मुझे बताइए तो आप इसलिए कहा दोहरा चरित्र डबल स्टैंडर्ड हिपोक्रिसी शर्मनाक है तो देश को बताना जरूरी था यह तो यह तो यह तो सत्ता और विपक्ष का चरित्र हो गया है जो जहां पर बैठा है उसी साब से काम करता है और भी का स्टैंड लेता है तो देखिए हमने एक बात और कही अगर आप मेरी पूरी फ्रेस कांफरेंज का को कोड़ करेंगी तो हमने कंट्रैक्ट फार्मिंग किस-किस प्रदेश में लागू हुई है उसमें ने भाजपा के प्रदेश का भी जिक्र किया हमने कॉंग्रिस का भी जिक्र किया हमने बीजेडी का भी जिक्र किया हमने कई बात का जिक्र किया डीम के ने भी इस दिशा में अपनी सरकार में प्रयास किया था तो मै देखिए आज कई अख़बारों में बाते छप रही हैं मुझे अच्छा लगेगा जना जी कभी आप अपने चैनल पर दिखाईए किस तरह से नए ने पढ़े लिखे नौजवान आज शिमला मिन्स की खेती कर रहे हैं आज क्रेश क्रॉप जब मुझे मारे हैं बुलंद शहर में आस्ट्रेलिया के लोग कंपनिया आती हैं और एक से गाजर पैदा होता है किसानों के द्वारा और वो लाख रुपया कमा रहे हैं अगर हमारे एक प्रयोगात्मक कारिकरम नाश्यनल डिजाडल इनम् जो है उस पर अगर नैशनल रिकल्चर मारकेट एक देश एक मारकेट ऊटीचल प्लेट पर एक लाख पंद्रह हजार करोड का व्यापार लगबग अगर हमारे एक करोर 68 लाग किसान कर सकते हैं, हजार मंडियां आ सकती हैं, तो ये बताता है अवसर क्या है, उस अवसर को आगे बढ़ने दिया जाए। कि वो तीनों क्रिशी बिल आप चाहे रहे हैं कि पीछे लिजे वरना हम पीछे नहीं हाटेंगे। अब ऐसा है, उस पर मैं बात्चित चल रही है तो उस पर मैं कोई टिपणी नहीं करूँगा। इस देश में बड़े किसान कितने हैं, मजहुले कितने हैं, छोटे किसान कितने हैं। अच्छा होगा अगर अगर अंजना जी अपने अन्भो का लाब उठा कर अपने चैनल पर ये भी देश को ग्यान देंगी। कि देश के 80% प्लस किसान छोटे किसान है, मजहुले किसान है, क्या उनको अफसर नहीं मिलना चाहिए। और ये चर्चा तो हो रही है, अगर सरकार ने इमांदारी से कहा है, कि आपके हर शंकाओं का हम निराकरण करना चाहेंगे, तो कुछ लोग सुनवाई करते हैं कि MSP का एशुरूंच दे दीजिए, फिर एकाय कहते हैं, तीनों बिल को रिपील करिए, तो ये सब चर्चा वा ने कहा था कि 6 महीने में खत्म हो जाएगी APMC Act, मंत्री थे, देश के सारे CM को चिट्थी लिकी थी, डॉक्यमेंटरी एविडेंस के सामने मैं देश के सामने ये तमाम बाते रख रहा हूं, आपने फिर मुलायम सिंग को भी लिया, लेकि मैं शरत पवार पर स्पेसिफिक सव और आप चुब मेरी प्रेस कांफरेंस की बात करें, मैंने उसमें क्या कहा था, वो बहुत सम्मानिये हैं, चार-पांच बार मुख्यमंत्री रहे हैं, वर्षों केद में मंत्री रहे हैं, और वो सुधार के पक्षदर मैं जानता हूं, इसलिए मैंने उनका पूरा, आज भी चिठिया मेरे सामने हैं, जो मैंने प्रेस में प्रस्तूत किया था, और मैं बड़े पत्रकार हैं देश का, उसके इंटर्विव में उनने क्या कहा था, दोजार पांच में, कि छे मैने में मंडी एक्ट खतम होगी, एरिकल्चर प्रूइस मार्केट एक्ट, और जो नहीं सरकार के साथ सारे खड़े थे, जो आज विरोध कर रहे हैं, क्या कॉंग्रेस पार्टी, क्या टी-मसी, क्या लेफ्ट पार्टी, क्या मुलायम सिंग्यादो, क्या लालो प्रसाद की पार्टी, क्या ममता जी की पार्टी, सब भी खड़े थे ना, जो आज विरोध कर रहे है तो वो तो इस सिमा तक जाने को तियार थे कि अगर सरकार अपने मंडी कानूनों में सुधार नहीं करेगी तो हम आपको वित्तिय सहयोग बियना बंद कर देंगे तो वो तो इस सिमा तक चले गए थे हमने तरह सा कुछ नहीं का है तो फिर आज जब वो विरोज करने लगते हैं तो यह हमें आश्र लगता है कहीं न कहीं तो राजनीती में एक नैतिक्ता होनी चाहिए एक स्टैंड होना चाहिए और यह बड़े सवाल मैं कहूंगा क्योंकि आपका चैनल देश्वे में दिखा जाता है हमारे किसानों को नए विकास के अवसर मिलने चाहिए कि नहीं मिलने चाहिए हमारे किसानों के आंदनी बढ़नी चाहिए कि नहीं बढ़नी चाहिए या वही मंडी वही कुछ बिचॉलियों की जकडन वही जब वो कहेगा तो वही पौद लगाएंगे जो वो चाहेगा क्या इसे ही करना है यह है बड़े सवाल और देखिए हमने आज एक बात और विस्तार से कहा लगभग लाखों लोगों से कंसल्टेशन हुआ है डिजिटली हुआ बिकाज कोवीड के कारण कई दरजनों कमिटियों ने रिपोर्ट किया आपके याद करिए कि जब हम लोग इस कानू को लेकर के आये थे तो सामने अतन जीसे सवाल पूछा गया उन्हें कहा ओल दीजार स्टेप इन राइट डिरेक्श तो यह तो वर्षों से चल रहा है और आप जान लिजिए भारत का किसान नरेद मोदी जी विश्वास करता है और हमाई सरकार पर विश्वास करता है इसलिए हम जीतते हैं बार बार जीतते हैं और उनको लगता है और देखिए एक बात और एक मिन मैं और बता दूं सिर्फ यही काम नहीं किया, हमने देश में दस करोड किसानों के एकाउंट में लगबग एक लाइक करोल रुपया भीजा है कि नहीं भीजाए है अभी तक भीज रहे हैं, दो जार रुपया every three months, шे जार रुपया, ताकि वो बीज ले बाकी ले किसानों के लिए फसल भी मायोजना आई है कि नहीं आई है किसानों का मान धंगा कारेकरम हमने किया है कि नहीं किया है तो सिर्फ यही नहीं कानून नहीं किसान फावलंबी बने इसके लिए हम लाखो करोड उनके एकाउंट में भी भीज़ रहे हैं यह भी किसान देख रहा है तो मारी नियत बहुत साफ है यह हम कहना जाए मोधी विरोत का मौका देख रहा है इसमें विपक्ष यह आरोप लगाया है आपने जी मुझे इसका जवाब अच्छा कि आपने सवाल किया राजनीती में आप अपना स्वार्थ रखी है इस पर मेरी कोई आपती नहीं है लेकिन एक नई पॉलिटिक्स हम देख रहे हैं कि आपने जब मुख्यमंत्री बनते हैं तो आभी वही करते हैं आज अखिलेश बाबूर अकाली के लोगों ने ही स्टैंडिंग कमिटी के सामने एरिकल्चर के सारे बाते कही हैं लेकिन ये बताईए कि क्या आप बार बार चुनाओं में हारते हैं तो मोदी जी के खिलाफ अगर कहीं भी कोई विरोज होता है तो क्या आप उसके पीचे खड़े हो जाएंगे यह है यह क्या हो रहा है भई शाहिन बाग होगा तो उसमें खड़े हो जाएंगे आजातंगवाजियों किलाफ पूरे चिठ्ठे सामने आ रहे हैं यह क्या क्या कांस्पिरेसी थी अब देख रही है है यह हमें समझ में नहीं आ रहा है कि कुछ भी होगा तो मोदी जी के विरोज क फैला रहे हैं तो आप लोग सत्ता में रहें कि नहीं कॉंग्रेस पार्टी रहीं कि मैं आप से पूछता हूँ ये कॉंग्रेस पार्टी का मेरा घोशना पत्र सामने में है जो मैंने दिखाया था आपने कहा कि हम एरिकल्चर प्रडूुस्ट मार्केट कमिटी के एक को रिपील कर देंगे और जब शिरादिक्षित हाई जी तो लालू जी यह कहा था राहूल गादी ने कि हम चुक्कि किसानों को फस जो फल बेचते हैं जो बाकी बेचते हैं उनको हम नियंतरन से मुक्त नहीं कर सके तो यह हारने का कारण था यह पूरा महान सिंग के नुसंश्चा के बिना उनके अंतरगत का प्लानिंग कमिशन यह रिपोर्ट दे रहा था तो ऐसा नहीं कि चिट्ठी शरत पौद ने कोई कैज मत नहीं लिखी यह सुविचारित सोथ थी और ठीक सोच थी दस सल आपने फॉलो किया तो आप में हिम्मत नहीं थ रहता है इसलिए देखेँ जितने लोग विरोध कर रहें रहूल कांधि की सरकार रही है। कॉल्स पARटी जानुन मंत्री जी ये सिर्फ विपक्ष से आपकी लडाई नहीं है ये मैं बार-बार इसलिए आपसे पूछ रही हूं क्यूंकि किसान अभी भी बॉर्डर्स पर डटे हुए हैं और ये भ्रम दूर करना भी आपकी सरकार की ही जिम्यदारी होगी लेकिन आपने तुलना की है कि CAA हो शाहीन बाग हो कोई सुधार का विशय हो कोई विशय हो खड़े हो जाते हैं विपक्ष पर आप हमला कर सकते हैं लेकिन खृषी मंत्री ने भी कहा है कि किसान संगठन और उनके नित्रितु करने वाले लोग हैं जिन से हम बात कर रहे हैं आपने बिल्कुल कहा आज मुझसे आपने जो कि मेरी प्रेस कांफरेंस पर ये चर्चा रखिये मुझसे अपने प्राइंट टाइम पर तो मुझसे सवाल पूछा गया था मैंने का नहीं इस पर मैं कुछ नहीं बोलूँगा क्योंकि हमारे किसान संगठन के नेताओं के साथ हमारी सरकार एक विवस्थित रूप से सार्थक चर्चा कर रही है उस चर्चा को होने दीजिए हम किसानों की बात इमांदारी और हम एक लोगतांत्रिक सरकार हैं अगर देश के किसानों के संगठन को अगर हमसे कुछ सवाल पूछना है तो हम उसका सम्मान करते हैं उन्हें विज्ञान भॉमने अपना भोजन हम खुद ले करके आएंगे तो हमने तो कभी उनको रोका नहीं देखे इस बात को समझे हम लोगतांत्रिक आचर में विश्वास करते हैं इसलिए चार-पांच राउंड की बात हुई भले लाखों किसानों से हमारे विभाग के लोगों ने बात की थी मैं तुम से चर्चा करेंगे फिर चर्चा करेंगे उसमें पीछे नहीं अटेंगे क्योंकि लोगतंत्र में अंज्रावं कश्व एक बात ध्यान रखिए सुनवाई भी जरूरी है हम सुन रहे हैं उनको उनकी बात में कुछ लगेगा वजन सुधारने के बाद सुधारेंगे लेकिन ये हमको मालूम है कि ये कानून हमने किसानों के हित में बनाया है और काफी विचार सुविचारित रचना सोच के बाद बनाया है अनुभवग के बाद बनाया है और स्वामिनाथन ऐसे बड़े बड़े एक क्रिशी के विद्वानों के सोच के अधार पर बनाया है ठीक है लेकिन रास्ता निकल जाएगा आपको ये भरोसा है आप कह रहे हैं कि वो बाचीत क्रिशी मंत्री कर रहे हैं सवाल यही है सर कि यहाँ पर सुलह का रास्ता निकलेगा दो कदम पीछे हटने से शाय है तो मुझे उचित नहीं होगा कि मैं देश के सबसे ते चैनल की प्रखर एंकर शद्धामना अंजनाओं कश्व के साथ उस बाचित की फ्लेक्सिबिलिटी और नॉन फ्लेक्सिबिलिटी पर चर्चा करूं अच्छा होगा इस चर्चा के पूरी प्रक्रिया को आप उसी ग जस्वी आदव हैं उदर ममता वानजी दार रही है शरत पवार का आपने जिकर किया उधर ठाकरे हैं तमाम जो विपक्षी नेता हैं वो अब इस इशू पर तो किसानों के समर्तन में आप जो कहिए उसको बंदू पर उनके कंदे पर बंदू कहिए कुछ भी कहिए लेकिन अब देखे आप देखे आप यह देखे आपने के रिवाल जी का नाम लिया देखिए उनकी सरकार ने गज़र इसू किया है मैंने प्रेस में दिखाया था ना इनके कपकप का 23 नौंबर था उस सारे अध्यादेशों को आने वाले प्रभाव से लागू किया जाता है बताए अब आप एक तरफ लागू करते हैं एक तरफ आप धरने पर चल जाते हैं तो मैं क्या बताओं उनके दूसरे मित्र हैं उनकी मैंने चर्चा कि क्या नाम लूँ दोनों में अच्छे संबंद कैसे हैं क्या बताया आपको वो भी किसानेता बन रहे हैं उन्हें तीन साल पहले के तीन साल पूरा होने पर कि मोदी जी आपने मंडी कानून के बारे में कुछ नहीं का कि राज्य का विशा है मतलब आप कुछ नहीं करना चाहते हैं आज हम कर रहे हैं तो उस पर समस्या है आप मुझे बताइए ना कि क्या हमारे श्रीमान अखिलेश श्यादों ने किसानो के लिए मंडियों में कुछ मामले सुधार नहीं किया क्या और नहीं किये तो घलत काम किया हूं पांच साल मुख्पंत्री रहे यहां उनके पिता जी बढ़नेता हैं उन्दोंने समझा कि मंडी के चंगुल से किसान को मुख्प करना चाहिए यह बात वो स्टैंडी कमिटी क ने कभी किसानों के नाम पर नहीं छोड़ा था आपको मालूम है ना नुक्लियर डिल के नाम पर शोड़ा था यूपीय की सरकार को प्रमो कुरूप से बागी साधी पाटिया खड़ी थी 2014 तक जब वो हारे तब तो आपने कभी कुछ नहीं कहा कि यह क्यों कर रहे है शरत पावार जी बिना मनमोहन सिंग की अनुमती के पत लिख रहे थे क्या यह तो होता नहीं आपको मानूम क्या प्लैनिंग कमिशन बिना उस समय के पधान मंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंग की अन रहता है हम कोई पाप कर रहे हैं तब हमके लगा कि इनके अतीत को देश के सामने बताना चाहिए और हम बता रहे हैं बहुत बहुत धन्यवाद आपका रविशंकर प्रसाद जी हमारे साथ आज तक पर जुड़ने के लिए और तमाम बाते क्लारिफाई करने के लिए आगे भी आपसे चर्चा होती रहेगी धन्यवाद आपका इसे के साथ हम स्पेशल रिपोर्ट में एक ब्रेक के लिए रुक रहे हैं ब्रेक के उस पार भी आपको दिखाएंगे किसानों ने आज जिस तरह से आंदोलन को आगे लिगा है और कैसे आतंकी हाथ लगे है दिल्ली पुलिस के देखते रही आज ता नमस्कार आप देखे रहें स्पेशल रिपोर्ट नियूज रूम से आपके साथ एक बार फिर मैं अंचिना ओम कशेब बात उस आतंकी साज़िश के खुलासे की जो दिल्ली पुलिस ने किसान अंदोलन के बीच किया है पांच आतंकियों को गिरफतार किया है इंकाउटर के क्योंकि जो अभी तक की साज़िश है वो यही कि क्या खालिस्तानी आतंकियों के साथ पाकिस्तानी आतंकियों के गड़ जोड के जरिये एक बड़ी साज़िश रची जा रही थी दिल्ली में क्रिशी कानूनों के खिलाफ पंजाब से लेकर देश के अलग अलग राज्यों के किसान पिछले बारा दिनों से अपनी मांगों को लेकर अड़े हैं दिल्ली आने वाले रास्तों पर डटे हैं सरकार के साथ मीटिंग पर मीटिंग हो रही है लेकिन बात नहीं बन रही है किसानों के आंदूलन को कंट्रोल करने के लिए रात और दिन दिल्ली पुलिस भी तैनाद खड़ी है और किसान आंदूलन के बीच दिल्ली पुलिस ने पांच आतंकियों को गिरफ्तार किया है इन में दो आतंकी पंजाब के खालिस्तान से जुड़े हुए हैं और तीन आतंकी कश्मीर के हैं अगर ये आतंकी दिल्ली में गिरफ़तार नहीं होते तो दिल्ली और पंजाब में बड़े नेताओं की हत्या को अंजाम देते आतंकियों ने किया दो बड़े टागिट का संसनी खेज खुलासा नकाब के पीछे छुपे ये पांचों चेहरे बेहद ही खतरनाक हैं ये वो आतंकी और खतरनाक गैंक्स्टर हैं जिनकी लंबे अर्से से दिल्ली पुलिस को तलाश थी आज हम आपको इन आतंकियों का पूरा प्लान बताएंगे इनके आखा कौन हैं और ये कौन सी बड़ी साज़िश को अंजाम देने वाले थे सबसे पहले आपको ग्राउंड जीरो पर लिए चलते हैं जहां इन आतंकियों को एंकाउंटर के बाद गिरफतार किया गया और स्पेशल सेल इन पांचों आतंकियों को दबोच लेती है दिली पुलिस के हाथ बड़ी कामियाबी लगी है अल सुबह दिली के शकरपूरी लाके में पांच आतंकियों के साथ special cell की मुढब्रेड हुई जिसके बाद कुल पाँच आतंकियों को गिरफतार किया गया है जिसमें दो पंजाब के रहने वाले हैं और तीन जम्मू कश्मीर के रहने वाले हैं special cell के सूतरों के मताबिक पंजाब के तरन तरन में बलविंदर सिंग संधू जिनकी हत्या हुई थी जिन्होंने पंजाब में आतंकवादियों के खिलाब काफी काम किया था उनकी टारगेट किलिंग हुई थी उसके में सूटर special cell की टीम ने गिरफतार किया इन आतंकियों के पास से एक लाख डॉलर, ड्रग्स और हत्यारों के साथ-साथ कुछ दस्तावेज भी बरामद हुए हैं दिली पुलिस इन आतंकियों का किसान संगटनों से भी लिंक खंगाले में जूटी हुई है पठान है, राठा है, खान है, यह तीन कश्मीर के हैं जो पकड़े गए हैं और यह गुरजीत और इसका से शोटीप है, इनका पंजाब के पकड़े गए हैं और इनका नेटवर्क मैंने आप से फिर कहा कि जो पंजाब के लड़के हैं," इनके पीछे सुखविखारीवाल हैं. सुखविखारीवाल के साथ में पंजाब के एक ग्यानी ग्यानी करके एक सुखष़ गैंक्स्र हैं। कि अरड़ी वेरिफाइ कर रहे हैं जे जेल में चल रहे हैं यह उन सब के कनेक्शन में थे यह लगे हैं वेपन्स जो हैं इनको सुख भिखारीवाल के इंस्रक्शन पर सफ्लाई किये गए थे सफसिक्रिट इंग्लिश वेपन्स हैं के पास और इसके लिए पैसा था वो इस ड कश्मीरियों ने ड्रक्स बेचा था वो ड्रक्स का पैसा इंको दिया गया तो बेसिकली जो मैंने कहा कि ये दोनों कश्मीर और खालिस्तान नेट इनको कमाइन करने की कोशिश की गई हैं चूंकि एक आम आदमी इसमें नहीं हो रहा है आम आदमी पंजाब का जो है वो इस इस लिए इस इस आइडिलोजी को हवा देने के लिए गैंक्स विसका स्टेमाल कर रहें क्रिमिनल्स कर रहें डिली पुलिस के स्पेशल सेल की माने तो इन आतंकियों के आखाओं का प्लान बहुत बड़ा और घातक था पकड़े गए आतंकियों के नाम हैं शबीर एहमद अ इसलामिक आतंकियों का गठ जोर हो रहा है भारत के खिलाफ नई साज़िश का ये गठ जोर कैसे हुआ है आज हम इसका भी खुलासा करेंगे लेकिन उससे पहले आपको बता दे कि गिरफतार हुए आतंकियों ने पूछताच में कई संसने खेश खुलासे किये हैं इनमें ए किलिंग में एक्च्वल जो जिसने किलिंग की थी जिसने गोली चलाई थी वो गुर्जीत सिंग है जो पकड़ा गया है और इसके साथ जो दूसरा इसका सशेट है वो भी रहकी में शामिल था और किलिंग में शामिल था तो वो नेटवर्क एग्जैटली कौन-कौन लोग हम आपको बता दें कि 16 अक्टूबर को पंजाब के तरंतारन में घर में घुसकर बलविंदर की हत्या की गई थी तब से पुलिस को तीन आरूपियों की तलाश थी लेकिन ये हत्या क्यों और किस के कहने पर कराई गई थी आतंकियों ने खुलासा पाकिस्तान से लेकर दिल्ली पुलिस के माने तो फिलहाल इन आतंकियों के दो टागिट थे निशांत शर्मा और अर्विंद गौतम ये दोनों ही नेता शेवसेना हिंद से जुड़े हैं और ये दोनों ही नेता खालिस्तानी समर्थकों के खिलाव आवाज उठाते रहे हैं कि स्कुज़े हम दिल्ली पुलिस और पंजाब लोसकर सिलूट करते हैं अभी हाल ही में आज हमें मिडिया के माधियों से पता चला है कि 15 अपरेशन सेल की स्पैशल सेल ने उनको पकड़ा एं जो कि पूरा बढ़ाई के पातर है स्पैशल सेल के दिल्ली के सपैशल सेल के अ हम तो सभी आतंकी सिंगटनों को पील करते हैं कि आप आतंस मरपन करके आम साफ सुत्री जिन्दकी जीनने का प्रयास करें। दिल्ली में किसान आंदूलन के बीच एक बड़ी साज़िश का परदाफाश हुआ है। पुलिस इन आतंकियों से और भी सच उगलवाने की कोशिश कर रही है। लेकिन ये बहुत बड़ी बात है कि भारत के खिलाफ खालिस्तानी और इस्लामिक आतंकियों का गट जोड हो रहा है। अर्विन दोज़ा के साथ तनसीम हैदर दिल्ली आज तक। सवाल ये है कि ऐसे वक्त पर पंजाब के खालिस्तानी आतंकियों के साथ कश्मीर के इन आतंकियों की गट जोड कराने के पीछे आखिर आएसाई की क्या सोच है। किस तरह की साज़िश वो हिंदुस्तान के खिलाफ इस वक्त कर रहा है। ऐसा नहीं है भारत सरकार भी और भारत की पुलिस उसे फाप रही है। जो टेरर फैनेंसिंग करते हैं कश्मीर को उनको एक साथ पकड़ा है। और वही से घातक और नापाक प्लैन बना रहे हैं और आतंग के ये आका भारत के खिलाब खालिस्तानी आंदुलन को हवा देना चाहते हैं और इसके लिए गल्फ के किसी देश में छुपा बैठा गैंग्स्टर सुख भिकारी वाल आईसाई का मुहरा बना हुआ है लोग कालिस्तानी आइटेलोजी से डिसलुजण हैं इसलिए किलिंग्स के लिए ये पंजाब के क्रिमिनल्स और गैंस्टर्स का इस्तेमाल कर रहे हैं जो लड़के पकड़े गए हैं क्रिमिनल्स आई हैं और इनका जो हैंडलर है वो गल्फ में बेस्ट है सुख बिखारीवाल और सुख बिखारीवाल के पीछे अगे इसाई बैठी हुई है जो उसको हैंडल कर रही है फर्दर जो कश्मीर के ये तीन लोग पकड़े गए हैं ये ड्रक्स का काम करते हैं और O.G.W. हैं ये हिजबलमजाईदीन के और इनके कनेक्शंस हिजबलमजाईदीन में हैं मीडिया रिपोर्स के मताबिक पाकिस्तैन में खालिस्तान जिंदाबाद फोर्स का रंजीत नीटा सेलफ स्टाइल डॉन है और भारत की Most Wanted लिस्ट में इसका नाम है बताय जा रहा है कि रंजीत नीटा ने पंजाब के कुख्यात गैंक्स्टर भिखारीवाल को काम सौपा खा और पंजाब के जो दो आतंकी पकड़े गए हैं वो भिखारीवाल के गुर्गे बताय जा रहे हैं कहा जा रहा है कि भिखारीवाल ने ही दिल्ली में पकड़े गए पंजाब के दोनों आतंकियों को बल्विंदर सिंग के हत्या की सुपारी दी थी यानि बल्विंदर सिंग के हत्या की साज़िश पाकिस्तान से रची गई थी ताकि यहां अमन चैन को खराब किया जा सके यह है कि किस तरीके से जो I.I.S.I. है किस तरह से पञ़ाव में जो खालिस्तान मुव्मेंट है उसको जिन्दा करने की कोशिश की जा रही है लेकिन पञ़ाव के लोग उसे सीरे से खारिध कर रहे हैं इस लिए गैंग्स्टर का इस्तमाल कर रही है I.I.S.I. जो पाकिस्तान में खालिस्तानी आतंगवादी है और ISI के ओफीसियल वो मिलकर गैंग्स्टर हायर कर रहे हैं उसके बाद किस तरीके से बलविंदर संदू की टारगेट किलिंग की गई RSS के कई लीडर हैं उनकी टारगेट किलिंग की गई दिल्ली पुलिस के मताबिक पकड़े गए पांचो आतंकी नारको टेरिज़्म से जुड़े थे जिनका इस्तेमाल पाकिस्तान के खुफिय आइजनसी ISI कर रही थी ये पांचो आतंकी नारको टेरिज़्म के जरिये नारकोटिक्स की डिल भी करते थे जो पैसा आता था उसे आतंकीयों तक भेजते थे और इस पैसे का इस्तेमाल टागेट किलिंग में होता था दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल के माने तो कश्मीर के तीनों आतंकी पंजाब के दो आतंकीयों को पैसा देने आय थे और फंडिंग ISI करवा रही थी यानि जिस तरह से शौर चक्र विजेता बल्विंदर सिंग के हत्या की गई उसमें ISI भी साफ नज़राती है क्यूंकि आतंक के खलाफ शौर चक्र पाने वाले बल्विंदर सिंग बड़े योध्धा माने जाते थे आतंकवात के दोर में पंजाब के तरहन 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 में बल्विंदर सिंग अपने घर से बहादूरी से आतंकियों से लोहा लेते थे तरन तरन के कस्वे भिखी विंड में बल्विंदर सिंग ने खालिस्तान कमांडो फोर्स के आतंकी परमजीद सिंग पंजवर को कड़ी चुनोती दी थी 1980 से 1993 के बीच बल्विंदर सिंग के घर पर 11 बार हमले हुए लेकिन हर बार उन्होंने आतंकीयों का बहादूरी से मुकाबला किया इसलिए वो आतंकीयों के हिट लिस्ट पर थे और अब दिल्ली पुलिस ने पांच आतंकीयों को गिरफदार कर नई साज़श पर फुल स्टॉप लगा दिया है और आतंकीयों से साज़श के गहरे राज उगलवाने की कोशिश हो रही है अर्विंदोजा दिल्ली आज तक इस खबर पर रहेगी हमारी नजर हमें एक ब्रेक के लिए रुक रहे हैं लेकिन ब्रेक के उस पर आपको दिखाएंगे अयोध्या का रेल्वे स्टेशन बदला नाम बदला है क्या होगा नया नाम ब्रेक के बाद 104 करोड की लागत से बन रहा है नया अयोध्या में रेल्वे स्टेशन और नाम भी बदला जा रहा है नाम अब होगा अयोध्या धाम रेल्वे स्टेशन दिली से भी एक एक प्रेस ट्रेन दोड़ेगी अब अजिध्या स्टेशन का नाम अयुध्या रेल्वे इस्टेशन का निर्मार कर रहा है यह रेल्वे इस्टेशन राम मंदिर मौडल की तर्स पर बनाय जा रहा है जिसको बाहर से देखने पर राम जन भूमी मंदिर का व्योव मिलेगा अभी हाल ही में फैजबाद जंक्षन का नाम बदल कर अयुध्या कैंट करने का प्रस्ताव भी जा गया है इसी तरह अयुध्या रिल्वे स्टेशन का नाम अब अयुध्या धाम होगा अयुध्या से दिल्ली के लिए फैजबाद दिल्ली एक्सप्रेस भी शुरू हो रही है बनवीर सिंग अयुध्या आज तक स्पेशल रिपोर्ट में इतना ही देश दुनिया की बाकी खबरों के लिए आप देखते रहे आज तक नमस्कार मैं हूँ अंजना ओमकश्यप अमें उमीद है यह वीडियो आपको पसंद आया होगा लेटेस्ट खबरों के लिए यूँ ही देखते रहे आज तक और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले